ओके गाई स्वागत एक और नीव वीडियो में जिसमें कि हम लोग पढ़ रहा है नोड जेस के थ्रू एपियाई बनाना ठीक है तो पिछले वीडियो में मैंने ये फ्लो समझाया था कि हमारा एपियाई कैसे वर करता है एक छोटा से मैंने मौक एपियाई की वेबसाइट पर समझाया था कि यांब डूब की से कर रहा है को कई है तो क्या करें अदेखेंगे कि हमारी अखिर का काम कैसे करता है और बेंट वे क्या है हम लोग को एपियाई बनाते है तलब फॉलो करना ठीक है वह चीजें देखने हैं यहां पर दोखो इस तरह से बना हुआ और यह हमारा थेओरिट थोर्यू का लास्ट वीडियो है इसके बाद हम लोग डारेक्ली सेट अप करना स्टार्ट करेंगे लेकिन हाँ एक वीडियो यह समझाना बहुत जरूरी है कि यह जो मैंने बनाया वह चीज क्या सबसे पहले मैं यहां पर overview देता हूं फिर हम लोग drawing की मदद से समझेंगे कि यह काम कैसे करता है सबसे पहले अगर यहां पर देखे तो हमारे पास कुछ लिखा हुआ तो हम लोग क्या करते हैं सबसे पहले हम लोग request करते हैं और वह request हमारी एक राउट से होकर जाते है यानिकि API से होकर जाते है कहां controller के अंदर controller क्या है controller यह define करता है कि जो भी request आ रही है वह request को आगे कहां बैजना है या तो service layer में बैजना है या फिर कहीं से authenticate करना उसको ठीक है अगर books authentication required है यानि कि books वही बंदा get कर सकता है जो यहां पर login है तो controller उसको validate करता है कि क्या वह बंदा की authentication सही है या फिर वह error है अगर error रहेगा तो वापस यहीं से हम लोग को उसको response मिल जाएगा यानि कि हमारा जो request है यहीं से वापस लाट जाएगा कि भाई तुम्हारा में कुछ दिक्कत है तुम्हारा authentication सही नहीं है तुम्हारा authentication में user name password यह सब गलत है ठीक है तो हमारी request आगे जाएगी नहीं हमारा request क्या करेगा कि पहले route से आएगा controller में controller में check हुआ वह validate नहीं किया वह वापस चला जाएगा response में उसको मिल जाएगा कि something went wrong ठीक है इस तरह से उसको response मिल गया तो layers का यहीं फायदा होता है कि हम लोग किसी भी layer में बंदे का request है उसको वापस कर सकते है उसको आगे ले जाने पर हम लोग को क्या होता है कि हमारी server का load बढ़ेगा और फिर server को load बढ़ेगा तो हमको ज्यादा पैसे देना पड़ेंगे तो इस case में क्या होगा कि हम लोग कोई भी controller नहीं लगाते है कोई भी service layer नहीं लगाते है direct हम लोग request को hit करते है database में कुछ ऐसा logic है जो कि बता रहा ह कि हमारा user है वो validate नहीं है तो फिर हम लोग उसको वापस return करेंगे इस case में क्या होगा कि हमारी request है वो database में गया जो की जरुवत नहीं था हमारी user authenticate नहीं है फिर भी जरुवत नहीं था हमारा की database में जाए लेकिन वो गया database को database का bandwidth था जो उसका load है वो बढ़ाया और फिर हम हम लोग को कुछ response में मिला भी नहीं तो यह चीज को हम लोग solve करने के लिए हम लोग यह layers को follow करते हैं कि अगर महां लोग की request आया तो सबसे पहले हमारा controller के अंदर जाएगा ही जाएगा और वहाँ पर validate करेगा उसके बाद आती हमारी service layer के अंदर हम लोग सारी validation लिखते हैं अभी हमार पास यह structure है अभी मैंने क्या बोला था कि हम लोग कोई भी request यहां पर कर सकते हैं जो भी request करेंगे वो हमारी route में जाएगे route क्या होता कि मानलोग कि जब हम लोग locally चला रहे हैं तो यहां पर localhost ठीक है slash मानलोग हमारे पास book है तो book इस type के हमारे पास एक URL होता है जिसको हम लोग API बोलते हैं उसी को हम लोग route बोलते हैं यहां पर हम लोग route उसी को बोलेंगे ठीक है वैसे तो route अलग-अलग होती है लेकिन final हमारा जो route होता है वो यह ही है कि हमारी जो अगर book की request करनी तो हम लोग यह वाली route को hit करेंगे जब हो हीट होता है तो हम लोग कह जाते हैं controller के अंदर कुछ चीज़ें ही define रहते हैं जैसे कि authentication वालो ठीक है authentication हो गया फिर अगर fail हुआ तब क्या मिलेगा pass हुआ तब क्या return करेगा यह सारी चीज़ें हम लोग controller के अंदर define करते हैं और यह सारी चीज़ें हम लोग सीखेंगे भी cancel लेनी की बात नहीं है और आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा तो हम लोग को जब controller authenticate कर देख लेता है यहां वाई सारी चीज़ें सही है तब हम लोग को pass क्या जाता है service layer में अब देखो service layer क्या होती है यहां पर और भी चीज़ें लेकिन हम लोग अभी बात करते हैं service layer होती क्या तो service layer करेंगे अंदर हम लोग validation लगाते है validation इंदर से इस क्या अगर मालों कि आप एक book को ठीक है book को publish करना चाहते हो यानि कि book को यहां पर add करवाना चाहते हो database में तो हम लोग check तो करेंगे कि आपने जो book डाला है क्या उसकी जो title है वह क्या खाली है क्या आपने आपने खाली तो नहीं छोड़ दिया या फिर उसका image जो है वह आपने कहीं डालना भूल गया तो वह सारी जो validation है वह हम लोग यहां पर लगाते हैं इसको model validation भी बोलते हैं आप इसको model के अंदर भी कर सकते हो नहीं तो आप service layer के अंदर भी कर सकते हो जितना भी validation का काम होगा किसी भी चीज को देखना चेक करना सही आ रहा है कि नहीं जा रहा है कि नहीं जा रहा है वह सारी चीज हम लोग service layer के अंदर करते हैं या फिर किसी चीज को map करना हो गया मालों कि हमारे पास database के अंदर book model accept कर रहा है और हम लोग कुछ दूसरा book model डाल रहा है जैसे मालों book request हम लोग user से ले लिए book request लेकिन हमारा database में क्या जाने में हमारे पास direct control होता है direct access होता है किसकी database की यानि कि हम लोग data access layer में directly हम लोग mongodb की data की operation कर सकते हैं जैसे कि क्या कर सकते हैं तो किसी भी book collection को वहां से हम लोग get कर सकते हैं ठीक है किसी भी book को हम लोग directly database में post कर सकते हैं ठीक है यानि कि हमारे पास एक access है यह हमारे पास layers ह हैं हम लोग उसी चीज में हम लोग उस चीज का काम करेंगे जैसे कि हम लोग डेटा गेसकी कोड लिखेंगे सब्सक्राइब सिर्फ टाबाइशन का corridor में कानुट करेंगे सिर्फ निदे करวाेगा कि हमारे आगे जाना चाहिए कि नहीं राउट से में हम लोग सिर्फ डिफाइन करेंगे कि अगर मालोग भुक हम लोग को गेट करना है उसके लिए कौन सा हम लोग API यूजर को प्रवाइड करें जिसकी मदद से वो भुक हमारे गेट कर पाएगा तो राउट हमारे यही डिफ करते हैं बहुत सारे आज तक आपने जो भी वीडियो देखा होगा उसमें क्या होता है कि उनलोग सारी कोड को डेटाबेस की भी कोड को उन्होंने एक ही फाइल के अंदर लिख दिया वैलिडेशन को भी एक ही फाइल के अंदर लिख दिया तो यह हमारी अच्छी चोटी सी काम के लिए क्यों है तो यहां पर आपको जरूत परते हैं कि हर चीज के लिए अलग-अलग फोल्डर बनाओ ठीक है अभी आप खुद का प्रोजेक्ट बना रहो चलो ठीक है लेकिन जब कंपनी में जाओगो तो आपको यह स्ट्रेक्चर फॉलो करने ही पड़ेगा मैंने बहुत सारे यह से बंदों को देखा है जो कि अपनी जो प्रोजेक्ट है वह नोड जेस के अंदर बना के आते हैं या फ अपनी जाते हैं तो उन लोग को सेपरेट करना पड़ता है तब उन लोग को उस टेम दिक्कत आती है कि यह तो मैंने पहली बार कर रहा हूं यह कंप्लिकेटड लग रहा है तो इसलिए हम लोग अभी सब फॉलो करेंगे कि बेस्ट अप्रोच क्या है क्योंकि मैं बैकेंड को उपर काम कर रहा हूं तो इसलिए भाई मैं आपको बहुत बढ़ियां से बता सकता हूं कि बैकेंड की जो हम लोग कोडिंग करते हैं वो कौन तो अगली वीडियो में हम लोग सेट अप करेंगे कि नोट जेस को कैसा सेट अप करता है तो ठीक है गाईस मिलते हैं एकली वीडियो में तब तक लिए बाई बाई इब बाई च्ब है तो